हाय मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी लाइफ में मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज फिर आप सभी के लिए एक नई रेमेडी लेकर के आई हूँ। जी हाँ, गर्मियों में हम अपनी स्किन का किस तरीके से देखभाल करें जिससे हमारे स्किन पे ना टैनिंग हो, ना डार्क हो, ना ही रैशेस हो, ना ही ईचिंग हो और ना ही हमारे स्किन का कलर डल हो। जी हाँ, गर्मियों में अगर हम ये टोनर अपने स्किन पे लगाते हैं तो हमारे स्किन से टैनिंग भी दूर होती है और साथ ही साथ हमारी स्किन हाइड्रेट रहती है, हमारे स्किन पे एक्स्ट्रा ऑयल नहीं रहता है और हमारे स्किन पे जब एक्स्ट्रा ऑयल नहीं रहेगा तो हमारे स्किन पे कील मुहासे पिंपल्स नहीं होंगे। जी हाँ, समर में स्किन की सबसे बड़ी समस्या क्या होती है? ऑयल। हमारी स्किन एक्स्ट्रा ऑयल हो जाती है। जी हाँ, और इस एक्स्ट्रा ऑयल की वजह से हमारे स्किन पे मुहासे निकलते हैं। इस एक्स्ट्रा ऑयल की वजह से हमारी स्किन चिप चिप करती है, डार्क हो जाती है। तो मैं आप सभी के साथ एक ऐसा टोनर शेयर करने जा रही हूँ। इस टोनर को आप बना करके वन वीक के लिए स्टोर कर सकते हैं और रोजाना डेली अपने स्किन पे चार से पांच बार लगा सकते हैं। इस टोनर से आपके आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल है, काले घेरे हैं, वो दूर होंगे और आपके ओपन स्पॉट्स की प्रॉब्लम भी दूर होगी। ये टोनर आपकी स्किन को व्हाइट करता है, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। जी हाँ, तो चलिए फटाफट चलते हैं किचन में, देख लेते हैं इसे किस तरीके से बनाना है और किस तरीके से अप्लाई करना है। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट।
तो फ्रेंड्स, इस टोनर को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक खीरा लेना है। जी हाँ, अगर आपका खीरा थोड़ा पुराना हो गया हो, ख़राब हो गया हो तो उसे फेंकिए नहीं, आप उसको टोनर बनाकर यूज में ले सकते हैं। ठीक है, आप सभी जानते हैं खीरे के फ़ायदे। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर, विटामिन सी और पोटेशियम के गुण पाए जाते हैं। इससे स्किन हाइड्रेट रहती है और साथ ही चेहरे का ग्लो बना रहता है। गर्मियों में स्किन पे जलन हो रही हो या सूजन हो, ये प्रॉब्लम भी दूर करता है। तो यहाँ पे मैंने खीरे को कद्दूकस कर लिया है। ठीक है, आपको जिस तरीके से इजी हो आप उस तरीके से कुकुम्बर का जूस निकाल लीजिएगा। अब इसे मैं छान लेती हूँ। ठीक है, आ, इस तरीके से आपको इसे छान लेना है। इसमें बिल्कुल भी छोटे-छोटे कण नहीं होने चाहिए। ठीक है, छानने के बाद इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे जो हमारे स्किन की प्रॉब्लम को दूर करेगा। और खीरे में विटामिन सी जो होता है वो हमारी रंगत को फेयर करता है। समर के लिए खीरा एक टॉनिक की तरह है हमारी स्किन के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे हम जो ऐड करने जा रहे हैं गुलाब जल, रोज़ वाटर। जी हाँ, रोज़ वाटर हम यहाँ पे पाँच बड़े चम्मच ऐड करेंगे, जो हमारे स्किन को हाइड्रेट रखने में, साथ ही हमारे स्किन के रसस को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। रोज़ वाटर के फ़ायदे तो आप सभी जानते हैं। समर हो या कोई भी सीज़न, हर सीज़न में हर टाइप के स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देता है। अब यहाँ पे हम ऐड करने जा रहे हैं लेमन जूस। हाँ जी फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैंने हाफ नींबू लिया है, इसे निचोड़ेंगे तो वन स्पून ये जूस निकल आएगा लेमन का, इसे ऐड कर देते हैं। अगर आपकी स्किन को नींबू सूट नहीं करता, ईचिंग होती है, रसस होता है, तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, बट आपकी स्किन को सूट करता है तो बहुत ही अच्छे Result देता है, ठीक है, क्योंकि ये ब्लीचिंग एजेंटा भी है, हमारे स्किन को ब्लीच भी करता है, काले दाग धब्बों को भी जड़ से ख़त्म करता है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ स्पून से भी कम, अगर आपकी स्किन ऑयली है तो कुछ ड्रॉप आप यहाँ पे ऐड करेंगे आलमंड ऑयल। अगर ये ऑयल आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे विटामिन ई कैप्सूल कट करके उसका सारा ऑयल इसमें ऐड करेंगे, एक कैप्सूल, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो दो कैप्सूल। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आलमंड में विटामिन ई होता है जो हमारी स्किन को हेल्दी बनाता है, Spotless बनाता है, हमारी स्किन की रंगत को फेयर करता है, बहुत सारी स्किन की समस्याओं को ये दूर करता है। अब यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब यहाँ पे आता है स्टोर करने के लिए इस टोनर को। तो स्टोर करने के लिए मैंने यहाँ पे ये स्प्रे वाला कंटेनर लिया है, इसमें हम सारा डाल के अच्छे से स्टोर कर लेंगे वन वीक के लिए। स्टोर हम रूम टेम्परेचर पे नहीं करेंगे, हम इसे फ्रिज में स्टोर करेंगे। जी हाँ, और जब हमें यूज में लेना होगा तब निकालेंगे और फिर इसे हम स्टोर कर देंगे। अगर आपने रूम टेम्परेचर पे इसे स्टोर किया तो इसमें से दो दिन में ही बदबू आने लगेगी, क्योंकि गर्मियों में ख़राब हो जाएगा। और फ्रेंड्स, इस टोनर को आप टीनेजर में तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बट पहली बार कोई भी रेमेडी हम यूज करते हैं तो स्किन टेस्ट, टेस्ट टेस्ट ज़रूर करते हैं, ठीक है। इस टोनर की सबसे अच्छी खूबी क्या है, आप कोई भी रेमेडी बना रहे हैं फेस के लिए तो उसमें आप सिर्फ वन स्पून ऐड कर देते हैं ना, तो वो रेमेडी आपकी स्किन पे इंस्टेंट ग्लो लाती है। वो रेमेडी आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से स्टोर कर लिया है। अब इसे हम फ्रिज में रख देंगे और जब जी चाहेगा इसे निकालेंगे, फेस पे लगाएंगे। सबसे पहले फेस वॉश करेंगे। दिन में दो तीन बार लगा रहे हैं तो दो तीन बार फेस वॉश तो आप करेंगे नहीं, सिर्फ पानी से फेस को क्लीन करके फिर आपको इस तरीके अपने चेहरे पे अप्लाई करना है। यहाँ पे देखिए मैं पूरे फेस पे इसे स्प्रे करूँगी। पहले से थोड़ा सा हम इस तरीके से हिला लेंगे, फिर स्प्रे करेंगे। जब स्प्रे हो जाएगा तो हम यहाँ पे 30 सेकंड के लिए रुकेंगे कि हमारी स्किन की गहराई में जाए। 30 सेकंड के बाद आपको करना क्या है, एक कॉटन लेंगे, पूरे फेस को क्लीन करेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, आपके फेस पे जो एक्स्ट्रा ऑयल है, गंदगी है, वो क्लीन हो जाएगा, ठीक है। अच्छे से क्लीन करने के बाद फिर दोबारा आपको पूरे फेस पे इसे स्प्रे करना है, ठीक है। पूरे फेस पे अच्छे से स्प्रे करने के बाद अपने फेस को यूं ही छोड़ देना है, टच भी नहीं करना है, स्किन की गहराई में जाने देना है, ड्राई होने देना है, ठीक है। और अगर आपके पास स्प्रे वाली बोतल नहीं है तो आप कॉटन की हेल्प से भी अपने स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं। ये आपकी स्किन को हाइड्रेट रखेगा, नमी रखेगा आपकी स्किन पे और आपकी स्किन को ब्राइट और लाइट बनाएगा।